हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। तो आप सभी को पता है कि Petrol और जो Diesel है उसकी कीमतें बढ़ती जा रही हैं और हम सभी लोग Electric Vehicles की तरफ शिफ्ट करते जा रहे हैं, या फिर सरकार का प्रयास भी इसी दिशा में है कि जो भी लोग इस वक्त Petrol या Diesel Engine कारों का उपयोग कर रहे हैं वे धीरे धीरे करके Electric Vehicles की तरफ शिफ्ट होते जाएं। लेकिन इस बीच हमें एक बात और देखने को मिल रही है कि ऑटोमोबाइल से जुड़ी जो बहुत सारी कंपनियां हैं वे इस बीच Electric Vehicles या फिर जो सामान्य पारंपरिक Engine से चलने वाले वाहन हैं उनके बीच की एक कड़ी लाने की कोशिश कर रही हैं, जिसे हम Hybrid Electric Vehicles भी कह सकते हैं। ठीक है, तो आज के सेशन में हम इस पर बात करेंगे कि क्या है हाइब्रिड इलेक्ट्रिक वाहन की तकनीक, क्योंकि इलेक्ट्रिक वाहनों के बारे में तो हमने बहुत ज़्यादा पढ़ लिया है, बहुत सारी चीज़ें उसके बारे में हमने सीख ली हैं, लेकिन अब अगर कोई सवाल हाइब्रिड से आ जाए तो हाइब्रिड की तकनीक क्या है, ये इलेक्ट्रिक वाहनों से किस तरह से अलग है, कितना इसका उपयोग सफल होगा आज के समय में पारंपरिक वाहनों में, यदि हाइब्रिड तकनीक का उपयोग किया जाएगा तो इससे किस तरह के प्रभाव पड़ेंगे इसकी कीमतों पर और इसके उपयोग पर, इन सभी विषयों पर आज हम चर्चा करेंगे। जो खबर आई है वो है what is the technology powering hybrid electric vehicles, the Hindu की ये खबर है जिसमें इसके बारे में चर्चा की गई है। इसी को बेस बनाते हुए आज का डिस्कशन हमारा रहेगा, फोकस रहेगा। तो वर्तमान स्थिति अभी क्या है, किस तरह से कंपनियां गाड़ियां इस तरह की लाने की बात कर रही हैं, हाइब्रिड इलेक्ट्रिक वाहन क्या होते हैं, किस तकनीक का इस्तेमाल करते हैं, इनकी जो खासियत है वो क्या है, EVs से कैसे अलग हैं। एक और तकनीक का इसमें जिक्र होगा, Regenerative Braking System, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है इसके बारे में जानना, क्योंकि इस तकनीक का उपयोग केवल ऑटोमोबाइल्स में ही नहीं बल्कि रेलवे में भी किया जा रहा है। इसके अलावा HEVs के कितने प्रकार हैं, यानी Hybrid Electric Vehicles के कितने प्रकार हो सकते हैं, उन प्रकारों में क्या-क्या अंतर है, क्या-क्या समानताएं हैं, इसके क्या लाभ हैं, इसके सामने क्या चुनौतियां हैं, और एक निष्कर्ष जो इस पूरे टॉपिक को हम कवर करेंगे। और इसके अलावा एक सवाल जिसे आप प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही स्तरों पर सॉल्व करेंगे, दो सवाल इससे जुड़े हुए रहेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। यह जो विषय है जीएस पेपर तीन यानी प्रौद्योगिकी और पर्यावरण प्रदूषण और उससे होने वाला संरक्षण, उसके प्रदूषण को रोकने के लिए उससे जुड़ता है। तो वर्तमान स्थिति क्या है, वर्तमान स्थिति में Honda की अगर हम बात करें, ठीक, अगर Maruti Suzuki की बात करें या फिर Toyota की बात करें, तो इन्होंने हाल ही में अपनी कुछ नई कारों का उल्लेख किया है और उनको लॉन्च करने की बात कर दी है। तो इन कारों की खासियत यह है कि ये हाइब्रिड कार हो सकती हैं, जैसे कि Honda सिटी नाम से एक कार आती है, उसको भी हाइब्रिड तकनीक पर लॉन्च किया जा रहा है। एक कार है ग्रैंड विटारा करके, अभी वो भी लॉन्च होने वाली है। तो हमें इस वक्त एक ऐसी स्थिति देखने को मिल रही है जहां पर कंपनियां इस वक्त आगे बढ़ करके हाइब्रिड की तरफ बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं।
EVs पर कई सारी कार पहले ही आ रही थी, लेकिन जो इलेक्ट्रिक व्हीकल या ईवी हैं उनकी अपनी एक सीमा है। उस सीमा से बचने के लिए हाइब्रिड व्हीकल को यहाँ पर लॉन्च किए जाने की तैयारियां की जा रही हैं। कैसे मददगार होगी, क्या तकनीक है? तो Hybrid Electric Vehicles या वाहन क्या होते हैं? तो ऐसे वाहन अपने आप को चलाने के लिए इसमें आंतरिक दहन Engine यानी ICE Internal Combustion Engine का इस्तेमाल किया जाता है, Internal Combustion Engine. और इसमें Engine भी होता है, इसके अलावा Electric Motor भी होती है। जैसा कि किसी भी अगर आप ईवी को देखेंगे, ईवी की संरचना इलेक्ट्रिक व्हीकल की, उसमें आपको Electric Motor मिलेगी, Battery मिलेंगी, ठीक। तो इसमें Engine है और Battery दोनों ही लगा दिया है। एक समय ऐसा था जब हम ऐसा मान करके चलते थे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल इसलिए लेना ठीक नहीं है क्योंकि उसकी रेंज कम है, ठीक। दूसरा, जो Petrol Engine वाली या Diesel Engine वाली कार है उसकी रेंज तो ठीक है, लेकिन Petrol की कीमतें बढ़ती जा रही हैं। तो काश कोई ऐसी गाड़ी आ जाए जिसमें Petrol भी डले और चार्जिंग भी होती रहे। तो इसी का एक हाइब्रिड तकनीक का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है और एक ऐसी ही गाड़ियां अब निकलनी शुरू हो गई हैं, ठीक। इसमें एक शब्द आएगा पावर ट्रेन। इनका जो पावर ट्रेन है एक Engine से चलने वाली कार की तुलना में थोड़ी ज़्यादा जटिल होगा। सिंपल सी बात है, Engine भी लगा है और ईवी वाली टेक्नोलॉजी भी लगा दी है, तो जो सामान्य रूप से आने वाली गाड़ियां हैं उससे तो जटिल हो ही जाएगा। यहाँ शब्द जो पावर ट्रेन दिख रहा है, पावर ट्रेन का मतलब आप एक ऐसी संरचनाओं, उन संरचनाओं के रूप में देख सकते हैं जो किसी भी गाड़ी को चलाने के लिए सहायक हैं, जैसे कि उसका Engine, उसके अंदर लगने वाली शाफ्ट, उसके अंदर मौजूद गियर्स, वो सभी चीज़ें उसकी पावर ट्रेन के नाम से इनको हम जानते हैं कंबाइन रूप से। तो किसी भी कार को चलाने के लिए जो उसका पूरा मैकेनिज्म है वो Engine पर आधारित है या फिर ईवी पर आधारित है या फिर हम कहें हाइब्रिड है, जिसकी हम यहाँ बात कर रहे हैं, ठीक। तो बहुत सारे कंपोनेंट हो सकते हैं, मतलब जो सामान्य Engine वाली कार है उसमें कौन कौन से कंपोनेंट जोड़ने पड़ेंगे, जैसे low voltage battery, electric motor के लिए बिजली स्टोर करने के लिए एक traction battery pack, electric generator, AC/DC converter, power electronic controller, ठीक, थर्मल सिस्टम, ठीक, एक Fuel Tank ICE पर अगर चलाएंगे, Engine पर चलाएंगे तो इससे जुड़ी चीज़ें भी लगानी पड़ेंगी। मतलब एक कार हमें बनानी नहीं है, लेकिन जो मेन मेन कंपोनेंट है उनकी बात करनी ज़रूरी है। जैसे कि इस कार में आपको दिखेगा कि इसमें कन्वर्टर भी लगा हुआ है, Fuel Tank भी है, Battery पैक भी है, फ्यूल भी डलता है और चार्ज भी हो सकती है। तो अभी इस कार के जो डिज़ाइन है इसके अलग अलग उस पर बात करते हैं। तो इसका जो पावर सिस्टम है कैसे काम करता है, देखिए HEV जो हाइब्रिड गाड़ियां हैं उनके सिस्टम को तीन तरह से पावर देने की बात अभी हमें देखने को मिल रही है। जैसे पहली है सीरीज, इसको श्रृंखला कहा गया है, दूसरी है पैरेलल यानी समानांतर, और तीसरी है सीरीज पैरेलल यानी श्रृंखला और समानांतर, इन दोनों को ही मिला दें। थोड़ा सा कठिन लगेगा, अभी आसान करते हैं। तो जो सीरीज से चलने वाली गाड़ियां हैं HEV, वो Electric Motor का उपयोग करती है, केवल Electric Motor का। जो Engine लगा हुआ है वो Engine केवल Generator के जरिए Battery को रिचार्ज करने में मदद करता है। ये सीरीज वाली गाड़ियां हो, ठीक। दूसरी तकनीक है समानांतर यानी पैरेलल। इसका मतलब क्या हुआ, इसका उपयोग जो है उसमें उपयोग किया जाता है हाईएस्ट पावर देने के लिए, यानी Engine भी मौजूद है और ईवी वाली जो तकनीक है Electric Motor और Battery वो भी मौजूद है। तो इसमें दोनों का ही इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक। अल्टरनेट रूप से जो भी उपयोगी होगा, जिस समय जिसकी क्षमता आवश्यक होगी, Electric Motor भी और Engine भी, दोनों का ही उपयोग इसमें किया जाएगा। और तीसरा कौन सा है, श्रृंखला और समानांतर, यानी इन दोनों को ही जब हम मिला दें, यानी कि Electric Motor पर भी चल सकती है और Engine पर भी चल सकती है अलग अलग, ठीक। इस तकनीक का इस्तेमाल करते हुए ये जो तीनों ही सिस्टम है ये रीजनरेटिव ब्रेकिंग तकनीक का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी मदद से जो Battery है वो भी चार्ज होती रहती है। अब ये शब्द आ गया रीजनरेटिव जो ब्रेकिंग तकनीक है ये क्या होती है, इसको भी जान लें। तो Regenerative Braking System जो है वो केवल हाइब्रिड और पूरी तरह से जो इलेक्ट्रिक वाहन है उसमें इनका उपयोग किया जा रहा है EVs के अंतर्गत। क्यों किया जा रहा है? मान लीजिए कोई भी व्यक्ति जब गाड़ी चलाता है तो वो ब्रेक लगाता है जब भी उसको गति को धीमा करना होता है। तो ब्रेक लगाते समय उसने जो उसकी गति मौजूद रहती है उस गति में अचानक से नुकसान हो जाता है, और फिर जब वापस से उस गति को प्राप्त करना है फिर हम क्या करेंगे, एक्सेलरेशन फिर देंगे उसको, फिर उतनी गति पकड़ेगा। उस बीच में जो गतिज ऊर्जा का नुकसान हुआ, जो चलती हुई गाड़ी अचानक धीमी करनी पड़ गई ब्रेक लगाने की वजह से, उस ऊर्जा को स्टोर करने का अगर कोई सिस्टम मिल जाता तो हम उस ऊर्जा का इस्तेमाल भी Battery चार्ज करने में कर लेते। वही यहाँ पर किया गया है। जब ब्रेकिंग की जाएगी, ब्रेक लगाया जाएगा, तो मान लीजिए गाड़ी की स्पीड 100 पे जा रही थी, ठीक, अचानक से उसको ब्रेक लगाना पड़ा और वापस से पूरी जो 100 की स्पीड है वो धीमी हो गई और गाड़ी उसकी अचानक से रुक गई, उसको रोकनी पड़ी। तो जो स्पीड थी, इतना सारा एक्सेलरेशन था, वो बर्बाद हो गया। अब उसे फिर से गति देनी पड़ेगी। तो इसी गतिज ऊर्जा का उपयोग किया जाएगा इसमें, ठीक। और इसको क्या करेंगे, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करके, परिवर्तित करके Battery में स्टोर कर लेंगे, ठीक। और जो उच्च वोल्टेज वाली Battery होगी वो चार्ज हो जाएगी। ऐसा देखा गया है कि लगभग सत्तर फीसद तक जो गतिज ऊर्जा होती है उसकी हम पुनर्प्राप्ति कर सकते हैं। तो कैसे ये तकनीक काम करती है इसको भी अगर हम समझें तो मान लीजिए एक एक्सेलरेशन देने के लिए अगर जब हम एक्सेलरेशन का इस्तेमाल करेंगे यानी कि गति को बढ़ाएंगे, तब हम क्या कर रहे होंगे, विद्युत ऊर्जा को जो Battery में स्टोर है उसको गतिज ऊर्जा में परिवर्तित कर रहे होते हैं। जब ब्रेक लगाते हैं तब हम उसी गतिज ऊर्जा को नष्ट कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर उसी गतिज ऊर्जा को वापस से इलेक्ट्रिक ऊर्जा में स्टोर कर लिया जाएगा। एक तरह से मोटर्स का इस्तेमाल किया जाएगा कि जब ब्रेकिंग होगी तब वापस से वो जो मोटर का सिस्टम है वो चलने लगेगा और वापस से एनर्जी Battery में जाकर के स्टोर होने लगेगी। अभी ये केवल ब्रेकिंग तक ही सीमित है ये वाला सिस्टम।
ठीक है। तो जब ब्रेकिंग लगेगी तो वापस से एनर्जी हमारे पास स्टोर हो जाएगी। तो जो रीजनरेटिव ब्रेकिंग तकनीक है अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण इसको माना गया है। अगर हम इसके लाभों को देखें तो अब हमें इसके बारे में पता चलेगा। पहला तो ये कि ऊर्जा की रिकवरी हो रही है जो नष्ट हो रही थी ब्रेक के जरिए, क्योंकि जब ब्रेक लगते हैं तो क्या होता है, तो जो ब्रेक पैड गाड़ियों में लगे रहते हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, हीट के रूप में एनर्जी वेस्ट हो जाती है, उसको स्टोर कर रहे हैं। तो दूसरा, जो एनर्जी हमने स्टोर की वो ईंधन को भी तो बचाएगी, उसको हम दोबारा इस्तेमाल करेंगे, तो जो Petrol है या Diesel है उसका उपयोग कम करना पड़ेगा। न्यूनतम ऊर्जा अपव्यय होगा, यानी कि ऊर्जा की खपत जो वेस्ट हो रही थी ऊर्जा वो कम होगी। अगला जो रेंज है, मान लीजिए वो 100 किलोमीटर जा सकता था, वापस से Battery कुछ चार्ज हो गई, अब वो 120 130 किलोमीटर भी जा सकता है और ज़्यादा जा सकता है। इसके अलावा कार्बन उत्सर्जन में कमी। अब जो रेलवे के लोकोमोटिव या फिर Engine है उसमें भी इस तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है और रेलवे के अंतर्गत जो इलेक्ट्रिक Engine है उनमें इस्तेमाल हो रहा है, ताकि जो उनका जो इलेक्ट्रिक सिस्टम है वो वापस से ब्रेकिंग सिस्टम के दौरान बर्बाद हुई ऊर्जा को स्टोर कर सके। तो रेलवे में बहुत ज़्यादा लाभकारी है ये तकनीक, ठीक है। अब एक तरह की और गाड़ियां आ रही हैं, self charging strong hybrid electric vehicles, यानी कि इस वक्त जो बात की जा रही है एस HEVs की भी बात आ रही है, इसका एक एग्जाम्पल है एच ई वी के अंदर। तो मत सोचिएगा कि कोई नई चीज़ है, ठीक। तो ऐसी गाड़ियां जो लगातार चल रही हैं और चलने के दौरान ही अपने Engine के पावर का इस्तेमाल करते हुए Battery पैक को चार्ज करती है और फिर चलती रहती है, मतलब इसको इस तरह से शब्द का उपयोग किया गया है। और ये भी RBS का इस्तेमाल भी करती है, यानी कुछ ऊर्जा इससे भी लेती हैं। अब बात करें HEVs के प्रकारों की, तो उसमें कौन-कौन से प्रकार हो सकते हैं। पहला है पूरी तरह से जो हाइब्रिड है, ठीक, दूसरी जो माइल्ड हाइब्रिड है और तीसरी जो माइक्रो हाइब्रिड है। जो गाड़ियां पूरी तरह से हाइब्रिड हैं वे बड़ी Battery का इस्तेमाल करती हैं, ठीक, और अधिक शक्तिशाली Electric Motor का इस्तेमाल करती हैं। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि अगर ज़रूरत पड़े तो वो केवल ईवी मोड में भी चल सके और उनकी बेहतर ईंधन की वो बचत कर सके। मतलब जो पूरी तरह से हाइब्रिड है वो Petrol में भी चल सकती हैं या Diesel में चल सकती हैं या फिर ईवी में चल सकती हैं, या फिर हमने जो पीछे बात की दोनों में ही चल सकती हैं, पैरेलल के अंतर्गत दोनों में चल सकती है, ठीक। जो माइल्ड हाइब्रिड है उससे कम है, ठीक, इसमें ये ईवी मोड में नहीं चल सकते, ये केवल क्या करेंगे, ट्रैफिक में लाइट्स वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं और स्टॉप एंड गो वाला जो सिस्टम है, यानी कि जब गाड़ी रुकेगी और अपने और आप चलाएंगे उस बीच में जो Petrol का इस्तेमाल होना था वो ना हो करके अब Battery का इस्तेमाल होगा। इसी तरह जो माइक्रो हाइब्रिड है वो स्टॉप स्टार्ट सिस्टम उसके अंतर्गत भी कार्य करता है, यानी इन दोनों ही के अंतर्गत जो Engine का इस्तेमाल है वो होता रहेगा। केवल अगर आप सोचे ईवी मोड में चला लें तो नहीं, ये शुरुआती है क्योंकि अभी कई सारे आपको ऐसी गाड़ियां या दोपहिया वाहन भी मिल जाएंगे जिसमें इस तकनीक का इस्तेमाल शुरू कर दिया गया है। क्योंकि अगर हम पूरी तरह से हाइब्रिड में आएंगे तो तकनीक भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है या फिर ज़्यादा महंगी है और इसका इस्तेमाल बड़ी गाड़ियों में हो रहा है, या फिर जो ये गाड़ियां आएंगी उनकी कीमत ज़्यादा होगी इनके मुकाबले। तो अभी इनका भी उपयोग देखने को मिल रहा है कई सारी वाहनों में।
अब इसके कुछ और शब्द आपको सुनने को मिलेंगे। गाड़ियों का जब आप सर्च करेंगे या फिर कहीं पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा BEV। ये क्या है? ये है Battery Electric Vehicles, जो पूरी तरह से Battery पर चलती है, जिसे आप ईवी के नाम से भी जान रहे हैं, ठीक, Electric Vehicles या फिर Battery Electric Vehicle BEV। उसके बाद EREV यानी एक्सटेंडेड रेंज Electric Vehicles, ये भी एक तरह से Battery पे ही चलेगी, लेकिन इसकी रेंज इस इलेक्ट्रिक व्हीकल से ज़्यादा होगी। उसके बाद PHEV यानी plug in hybrid electric vehicle, और यहाँ पर HEV जिसकी हमने इतनी देर से चर्चा की। तो PHEV और HEV में अंतर ये है कि ये गाड़ियों में चार्जर की ज़रूरत नहीं है, खुद से चलेंगी, बीच बीच में Battery चार्ज होती रहेगी, तब आप इसकी रेंज बढ़ी हुई पाएंगे। इसमें क्या है कि आपको चार्जर भी मिल जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि आप इसको केवल ईवी मोड में चलाना चाहते हैं तो केवल ईवी मोड में भी चला सकते हैं, या फिर दूसरे मोड में चलाना चाहते हैं तो उसमें भी चला सकते हैं। ये जो गाड़ियां हैं EREV, ये दरअसल BEV और PHEV के बीच की कड़ी है, यानी इसकी रेंज इससे ज़्यादा है और इसके जो फीचर्स है उसके उससे कम चीज़ें, क्योंकि Engine का इस्तेमाल इसमें लगभग नहीं किया जा रहा, ठीक। तो ये बीच की गाड़ियां हैं। तो इन शब्दों का मतलब इस तरह से आपको समझना है कि इनमें छोटे-छोटे से अंतर है तकनीक के हिसाब से। चलिए अब बात करें HEVs के लाभ क्या हैं। अगर इस तकनीक का इस्तेमाल हम कर रहे हैं या इलेक्ट्रिक व्हीकल से आगे बढ़ करके या वर्तमान ज़रूरतों को समझते हुए HEV का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो पहली बात तो है ईंधन की दक्षता हमें किस लिए चाहिए, क्योंकि इस वक्त Petrol और Diesel के दाम भी बढ़े हुए हैं। दूसरी बात, अगर देश के स्तर पर देखें, अर्थव्यवस्था के स्तर पर देखें, राजकोष के स्तर पर देखें, तब भी जो Petrol या फिर पेट्रोलियम पदार्थ जो हम आयात करते हैं विदेशों से, उसको लेने में बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा भंडार का इस्तेमाल होता है और भारत को उससे कहीं ना कहीं राजकोषीय घाटा भी देखने को मिलता है। तो इससे बड़ी बचत हो जाएगी। भारत का विदेशी मुद्रा भंडार इन चीज़ों में ना खर्च होकर के भारत के अंतर्गत उपयोग हो सकता है। Diesel और Petrol का हमें कम आयात करना पड़ेगा। अगली बात, जो कम आयात है उसमें एफिशिएंट भी है हमारी गाड़ियां जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अगला, इन गाड़ियों में चूंकि इस तरह का Engine लगाया गया है जो दोनों के साथ एडजस्ट हो सके, इसलिए Engine का आकार छोटा है, माइलेज ज़्यादा दे रही है, पावर ज़्यादा दे रही है और जो कार्बन का उत्सर्जन है या फिर पर्यावरण में होने वाला प्रदूषण है वो भी कम कर रही है। इसके लाभ हो गए, जिसकी इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है। अगला, चुनौती क्या है इस वक्त इसके सामने? इतनी लाभकारी है तो सब लोग ले लेंगे? नहीं, अभी चूंकि जो भारत का मार्केट है वो ट्रांजिशन फेज में है, संक्रमण काल में है। अभी तक हमने लंबे समय से जो Petrol वाहन है या Diesel वाहन है या सीएनजी या कोई और वाहन है उसका इस्तेमाल किया है। अब अचानक से ईवी पर शिफ्ट करने की बात आएगी तो ईवी का जो मार्केट है अपने आप में चैलेंजिंग है। तकनीक अभी उभर रही है, धीरे धीरे डेवलपमेंट होंगे। जब तकनीक बहुत ज़्यादा विकसित हो जाएगी तब अपने आप उसकी कीमतें भी कम होंगी और उपयोग में भी आएगी और तीसरी बात भरोसेमंद भी होगी, ठीक। लेकिन अभी के लिए क्योंकि भारत एक मूल्य संवेदनशील बाजार है, कीमत महंगी है, गाड़ियों की कीमतें ज़्यादा हैं, ये एक बड़ी चुनौती है। दूसरा, इसमें उपयोग क्या हो रहा है, Battery का, ठीक। तो बैटरियाँ अलग अलग तकनीक से बनाई जा रही हैं, लिथियम आयन हो सकती है, कोई और हो सकती है, ठीक, सोडियम आयन हो सकती है। तो Battery इसका एक महत्वपूर्ण घटक है और Battery की कीमत अपने आप में बहुत ज़्यादा होती है इस तरह के वाहनों में। अगर आप मान लीजिए कोई गाड़ी लेते हैं, उसकी कीमत वैसे ज़्यादा है, ठीक, तो आप Petrol का जो पैसा है उससे तो बचत कर लेंगे, लेकिन जब Battery ख़राब होगी तब कई सारे जो लोग इस वक्त ईवी का इस्तेमाल कर रहे हैं उनके रिव्यूज़ अगर आप देखेंगे तो इस तरह से आए हैं कि जो Battery पैक है वो बहुत महंगा है, ठीक। तो जो वाहन की लागत है वो बढ़ जाती है। तो इसको ही जैसे धीरे धीरे करके या सरकारी सब्सिडी के माध्यम से या अभी हल्के कीमतों के साथ वाहनों को बना करके किसी भी तरह से मार्केट में अभी शुरू करना होगा ताकि लोग इससे जुड़ सकें और इसका इस्तेमाल करना शुरू कर सकें। निष्कर्ष क्या है, वही चूंकि इस वक्त संक्रमण काल चल रहा है, धीरे धीरे जो ट्रांजिशन है वो इसके फेवर में तब जाएगा चूंकि सरकार की नीतियां इस वक्त पूरी तरह से Electric Vehicles या फिर हाइब्रिड की ओर जाने की तरफ है। सरकार को भी पता है कि खर्च बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक। तो ICE वाहनों से ईवी में बदलने में मदद मिलेगी। अभी जो हम हाइब्रिड की बात कर रहे हैं वो मेन आंतरिक दहन इंजनों पर चलने वाले वाहनों को धीरे धीरे ईवी की ओर लेकर के जाएंगे। चूंकि हाइब्रिड ले लेंगे लोग तो उन्हें ईवी के इस्तेमाल के दौरान जो ईवी के लाभ हैं वो तो मिलेंगे ही। धीरे धीरे हो सकता है कि ईवी की तकनीक जब और बेहतर होगी तो पूरी तरह से ईवी पर भी शिफ्ट किया जा सकेगा। इसके अलावा जो स्थानीय स्तर पर मैन्युफैक्चरिंग है, जैसे जैसे इसका उपयोग बढ़ेगा उसको बढ़ावा मिलेगा, लोगों को रोजगार मिलेंगे, ठीक। इसके अलावा जीवाश्म ईंधन की कीमतों में जो वृद्धि हो रही है उससे हमें राहत मिलेगी क्योंकि हमें इतनी ज़रूरत ही नहीं होगी। सबसे ज़्यादा खपत तो Petrol Diesel की इस चीज़ में ही हो रही है ना, ऑटोमोबाइल्स में लोगों के यहाँ वहाँ जाने में। इसके अलावा जो उत्सर्जन है उसके नियंत्रण के लिए जो सरकार ने कड़े मानदंड लगा रखे हैं या फिर सरकार EVs के लिए जो टैरिफ दे रही है, ये कहीं ना कहीं इस ओर जो भारत के निर्माता है, मैन्युफैक्चरर हैं ऑटोमोबाइल्स के, उनको निर्माण करने में भी मदद करेंगे। प्लस जो कंज्यूमर है, उपभोक्ता है, उनको भी इसको खरीदने की ओर प्रेरित करेंगे। और ओवरऑल हमें जो एक पर्यावरण प्रदूषण की स्थितियां बन रही हैं, भारत ने जो भी वैश्विक स्तर पर समझौते हैं उनको किया है, उसको पूरा करने में भी मदद मिलेगी, ठीक है। तो आज के टॉपिक को इसी के साथ हम पूरा करेंगे। और एक सवाल जो कि प्रीलिम्स पर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हाइब्रिड इलेक्ट्रिक वाहन में कभी भी आंतरिक दहन Engine का उपयोग नहीं किया जाता है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा, Regenerative Braking System ब्रेक लगाने से नष्ट होने वाली गतिज ऊर्जा का उपयोग पुनः Battery चार्ज करने में करता है। आपको बताना है कि कौन सा या कौन से कथन सही है, ठीक। केवल एक, केवल दो, दोनों ही, या तो फिर दोनों ही कथन गलत है। आपको कमेंट सेक्शन में जो सही कथन है उसके बारे में बताना है। अब बढ़े मेंस का सवाल, सवाल है हाइब्रिड इलेक्ट्रिक वाहन क्या है? ठीक, अब थोड़ा आपको जो हमने डिस्कशन के दौरान बातचीत में परिभाषाओं को यहाँ पर डिस्कस किया है उसको लिखना होगा। ऑटोमोटिव उद्योग के संक्रमण काल में ये पर्यावरण प्रदूषण और जीवाश्म ईंधन की अत्यधिक लागत से किस तरह की राहत प्रदान कर सकते हैं, टिप्पणी कीजिए। तो 250 शब्दों में आप इस उत्तर को भी फ्रेम करने का अभ्यास कर सकते हैं, खासकर वो लोग जो मेंस के लिए अभी से तैयारी करना शुरू कर चुके हैं, वो लोग इसका अभ्यास जरूर करें। और बाकी लोग भी जो अभी तैयारी शुरू कर रहे हैं प्रीलिम से होते हुए, उनको भी इसका अभ्यास शुरू करते रहना चाहिए। एटलीस्ट कुछ ना कुछ लिखना आपके लिए बहुत जरूरी होगा। ठीक है, तो आज के सेशन को यहीं समाप्त करते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए। शुक्रिया।